नमस्कार, Vp Concepts के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम 3 जुलाई के Current Affairs को डिस्कस करेंगे। Current Affairs को डिस्कस करने से पहले आज के शुभ विचार पर हम बात करते हैं। अपनी कैपेबिलिटीज पर कभी डाउट मत करना, यानी व्यक्ति को कभी भी अपनी कैपेबिलिटी जो भी है उन पे, अपनी क्षमताओं पर कभी डाउट नहीं करना चाहिए और रेगुलर मेहनत करते रहना चाहिए, जिससे हम जो चाहते हैं कभी ना कभी हम प्राप्त कर ही लेते हैं। तो ये Daily Current Affairs की सीरीज है जिसमें हम 10 एमसीक्यू विथ व्याख्या के साथ डिस्कस करते हैं। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में किस राज्य ने नई आईटी नीति 2021 से 2024 तक लॉन्च की है? तो इसका सही आंसर रहेगा option number B, Andhra Pradesh. Andhra Pradesh ने नई आईटी नीति लॉन्च की है और इसके अलावा कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स के रूप में ये मैं बुलेट पॉइंट्स बना के लाया हूँ और इसमें एक्स्ट्रा जानकारी आपको हर क्वेश्चन जहाँ पे नेसेसरी होगा वहाँ पे मैंने दी है। इस नीति से अगले 3 वर्षों में 55,000 नौकरियाँ आंध्र प्रदेश में उत्पादित होगी और स्टार्टअप के लिए सरकार हैकथॉन, वर्कशॉप और इस तरीके के मेले आयोजित करेगी और विशाखापट्टनम में IT emerging technology research university भी स्थापित की जाएगी। ग्राम पंचायत स्तर पर डिजिटल लाइब्रेरी की स्थापना होगी और यहाँ पे ग्राम स्तर पर ऑफिस भी खोले जाएंगे। अब बात कर लेते हैं आंध्र प्रदेश के बारे में। तो आंध्र प्रदेश लोकसभा में 25 सीटें हैं और राज्यसभा में आंध्र प्रदेश की 11 सीटें हैं और ये दक्षिण पूर्वी राज्य है। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 2। स्टार्टअप लिंक द्वारा ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम 2021 में भारत की रैंक क्या है? तो इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, 20। 2020 में भारत की रैंक 23 थी। तो भारत ने यहाँ पे एक अच्छी प्रोग्रेस दिखाई है कोरोना के बावजूद भी और 3 अंकों का सुधार करते हुए भारत की रैंक अब 20 है। दलित सशक्तिकरण कार्यक्रम के तहत कौन सी राज्य सरकार द्वारा दलित परिवार के खातों में 10 लाख रुपए जमा कराने की एक स्कीम लॉन्च की है? तो इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी, तेलंगाना। जो तेलंगाना सरकार है वो दलित सशक्तिकरण कार्यक्रम के माध्यम से 119 विधानसभा क्षेत्रों में 10 लाख रुपए की राशि जो दलित परिवार होते हैं उनके खातों में जमा कराएगी। और इसके अलावा बात करें तेलंगाना सीएम चंद्रशेखर राव और गवर्नर यहाँ के तमिलिसाई सौंदरराजन है। और लोकसभा की सीटें यहाँ पे 17 हैं और राज्यसभा की सीटें 7 हैं।
क्वेश्चन नंबर चार है, हौसला योजना किस राज्य में शुरू की गई है? तो इसका सही आंसर रहेगा option number D, Jammu Kashmir. हौसला योजना महिलाओं को सशक्त करने के माध्यम से जम्मू कश्मीर के राज्यपाल के द्वारा शुरू की गई है। और आपको अगर जम्मू कश्मीर के राज्यपाल का नाम पता हो तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएँ, क्योंकि जम्मू कश्मीर के जो उपराज्यपाल है, राज्यपाल नहीं होते वहाँ पे, उपराज्यपाल होते हैं, तो जो जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल है तो उनका आपको नाम या पे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना, क्योंकि हाल ही में उनकी जो जम्मू कश्मीर की जो पॉलिटिक्स में जो परिवर्तन आ रहे हैं उनमें इनकी एक महत्वपूर्ण भूमिका के रूप में इनको देखा जा रहा है, तो ये एग्जाम में ज़रूर आपसे पूछा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर पाँच, हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी डब्ल्यू एच ओ किस एशियाई देश को मलेरिया मुक्त घोषित किया गया? तो इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी। अब इसके कुछ बुलेट्स पॉइंट्स देखते हैं। 1940 के दशक में चीन में मलेरिया के 30 मिलियन मरीज प्रति वर्ष मिलते थे, यानी मलेरिया की हालत वहाँ पे बहुत ज़्यादा ख़राब थी। और एशिया में चीन से पहले ये टेक पाने वाला श्रीलंका एकमात्र देश है। और अगर जब ये किसी भी देश, कोई भी देश इस पे वो अप्लाई कर सकता है इस टेक के लिए, लेकिन वहाँ पे पिछले चार वर्षों में कोई भी स्वदेश का मलेरिया का मामला नहीं आना चाहिए। क्वेश्चन नंबर छः, डीआरडीओ द्वारा परीक्षण की गई नई पीढ़ी की परमाणु सक्षम मिसाइल का नाम क्या है? तो इसका सही आंसर रहेगा option number B, Agni prime. ये एक बैलिस्टिक मिसाइल है। बैलिस्टिक मिसाइल का मतलब जो दूर तक वार करती है और ये एक महाद्वीप से दूसरे महाद्वीप तक जा सकती है, ऐसी मिसाइल बैलिस्टिक मिसाइल होती है। और इस मिसाइल की जो क्षमता है वो 1000 किलोमीटर से 2000 किलोमीटर के बीच रहेगी और ये एक अग्नि वर्ग की एक अपडेटेड मिसाइल है। और इसे रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानी डीआरडीओ द्वारा डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप से नई पीढ़ी की परमाणु सक्षम बैलिस्टिक मिसाइल और अग्नि पी का सफलतापूर्वक परीक्षण किया। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन, दुनिया का पहला डीएनए प्लाज्मिड वैक्सीन लॉन्च करने वाली कंपनी होगी? तो इसका सही आंसर रहेगा option number C, Zydus Cadila. अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर आठ, इतिहास में सबसे कम उम्र के शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर रहेगा option number C, Abhimanyu Mishra. इनकी एज अभी बारह वर्ष है और इस बारह वर्ष की एज में इन्होंने शतरंज ग्रैंड मास्टर का टाइटल अपने नाम किया और ये भारतीय मूल के हैं और वर्तमान में ये न्यू जर्सी में रहते हैं।
क्वेश्चन नंबर नाइन है, everybody loves a good drought book के लेखक कौन है? तो इसका सही आंसर रहेगा option number D, P Sainath. ये एक जर्नलिस्ट है। क्वेश्चन नंबर दस है, फुकुओका पुरस्कार 2021 निम्न में से किस किस पत्रकार को दिया गया? तो इसका सही आंसर रहेगा option number A, P Sainath. तो पी साईनाथ को पुरस्कार भी मिला है और इसके अलावा इन्होंने एक बुक भी लिखी है, तो ये काफ़ी चर्चा में रहने वाले पत्रकार और जर्नलिस्ट हैं, तो इनके ऊपर आपको एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो ये था आज का Current Affairs का कुछ वीडियो। और अब इसमें बुलेट्स पॉइंट्स के रूप में हम देखते हैं, तो यहाँ पे फुकुओका ग्रैंड पुरस्कार इनको प्राप्त हुआ है। तीन व्यक्तियों में से इनको ग्रैंड पुरस्कार प्राप्त हुआ और ये पुरस्कार उन्हें लेखन के माध्यम से नागरिक सहयोग को बढ़ावा देने के लिए दिया गया था। और फुकुओका पुरस्कार का जो आयोजन होगा वो 29 सितंबर 2021 को ऑनलाइन माध्यम से होगा। अभी कोरोना के बाद ऑनलाइन का काफ़ी प्रचलन बढ़ रहा है और इसी में फुकुओका पुरस्कार 29 सितंबर 2021 को ऑनलाइन के माध्यम से दिया जाएगा। फुकुओका पुरस्कार के बारे में बातचीत करें तो ये फुकुओका पुरस्कार, इसकी स्थापना 1990 में हुई थी और ये एशियाई लोगों को दिया जाता है और जो प्रतिष्ठित लोग होते हैं और एशिया की जो संस्कृति के बारे में जागरूकता फैलाते हैं और संस्कृति के आदान प्रदान करने वाले जो प्रतिष्ठित लोग हैं उनको ये पुरस्कार प्रदान किया जाता है। तो ये था आज का Current Affairs का वीडियो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप इसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और आने वाले किसी भी एग्जाम्स के लेवल के लिए ये Current Affairs का वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगा। और यहाँ से आपको ज़रूर चार से पाँच क्वेश्चन इस वीडियो से मिलने वाले हैं, क्योंकि इसमें जो एक्स्ट्रा चीज़ें बताई जाती है उसके अलावा भी आपके जो दस एम सी क्यूज़ के साथ तीस से चालीस एम सी क्यूज़ तैयार हो जाते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।